हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। तो आज की जो रीडिंग है ये हम करने वाले हैं, देखेंगे कि आपके जो पार्टनर हैं वो क्या सोच रहे हैं, उनके दिल दिमाग में क्या चल रहा है, क्या फील कर रहे हैं, ठीक है। साथ ही साथ आपके लिए इनका नेक्स्ट एक्शन क्या होगा ये देखेंगे और हम आपकी एनर्जी को भी चेक करेंगे, यानी कि आपकी एनर्जी को भी चेक करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सो आज की रीडिंग में हम आपकी एनर्जी को भी चेक करने वाले हैं, ठीक है। तो आप लोग मेरे साथ बने रहिएगा और ध्यान रखिएगा कि ये रीडिंग एक जनरल रीडिंग होगी, ठीक है, और कलेक्टिव रीडिंग होगी, इस बात का पूरा ख्याल रखना है आपको, ठीक है। timeless रीडिंग है, जब भी आप इस रीडिंग को देखेंगे उस वक्त के लिए होगी ये रीडिंग, ओके। चलिए स्टार्ट करते हैं। फोकस कीजिए आप। और मैं फ्री रीडिंग नहीं करती हूँ, सो प्लीज़ फ्री रीडिंग के लिए कांटेक्ट मत कीजिए। जिनको पेड रीडिंग लेनी है वो लोग ही कांटेक्ट करें, ओके। गाइड करें एंजल्स, यूनिवर्स एंसेस्टर्स, गाइड करें, ओके ओके, ठीक है। ओ, पहला कार्ड निकल आया है हमारे पास, okay. The garden and the gate का कार्ड है, ओके। एंजल ऑफ लव, ठीक है। फिफ्थ चक्रा, ओके, ठीक है, ओके। एंड है एंजाइटी का कार्ड, ओके। सो पांच कार्ड हो गए यहाँ पे। अब एनर्जी तो निकल गई, देखते हैं क्या कार्ड्स बताते हैं। बॉटम ऑफ द डेक भी देखते हैं, तो थर्ड चक्रा का कार्ड है बॉटम ऑफ द डेक. देखिए आपके लव लाइफ में जो भी प्रॉब्लम चल रही है ना, काफ़ी अलग सी प्रॉब्लम है, ठीक है। आपके पार्टनर क्या सोच रहे हैं, तो उनकी एनर्जी मुझे आज की ना काफ़ी जेलस भरी दिखाई दे रही है। ऐसा दिख रहा है जैसे कि आपके पार्टनर आपको जब देख रहे हैं ना, इनको एक अलग सी जेलसी फील हो रही है। इनको ऐसा लग रहा है जैसे कि ये इतनी ज़्यादा खुश क्यों है मेरे बगैर, या ये अच्छे पोजीशन पे क्यों है मेरे बगैर, मैं इससे आगे क्यों नहीं हूँ। कहीं ना कहीं इनसिक्योर भी फील कर रहे हैं आपसे आपके पार्टनर। बुरा मत मानना, बट ये पर्सन के अंदर की एनर्जी बता रही है कि ये पर्सन काफ़ी जेलस फील करते हैं, ठीक है। मुझे ऐसा फील होता है कि ये जो पर्सन है ना, काफ़ी ज़्यादा जेलसी फील करते हैं, ठीक है।
मुझे ये भी दिखता है जैसे कि ये पर्सन के अंदर ही अंदर ना काफ़ी जैसे कि आ, ये पर्सन आपको काफ़ी पेन भी दे चुके होंगे और ऐसा दिख रहा है ना जैसे कि आपके पार्टनर आपको कई बार ये पर्सन बोल चुके होंगे कि मुझे तुम्हारे साथ नहीं रहना या कोई इंटरेस्ट नहीं है। कुछ लोगों का ऐसा मुझे दिख रहा है, सबका मैं नहीं कह रही हूँ, ठीक है। और किसी किसी का दिख रहा है कि थर्ड पार्टी इन्वॉल्व है जिसके कारण से आपके पार्टनर की मानसिकता यहाँ पे बदल चुकी है, ठीक है। और इसकी वजह से आपको अपनी लाइफ में इस पर्सन के साथ काफ़ी प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है। मैं देख पा रही हूँ कि यस, आपके पार्टनर को कहीं ना कहीं ना बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा यहाँ पे प्रॉब्लम्स होती हुई मुझे नज़र आ रही है, ठीक है। मुझे ऐसा दिख रहा दिख रहा है जैसे कि ये जो पर्सन है ना आपके, कहीं ना कहीं बहुत एक जो कहते हैं ना कि आपको काफ़ी परेशान करते हैं कभी-कभी ये पर्सन, ठीक है। जैसे कि एक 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 तरीके का जो होता है ना कि कभी-कभी बहुत कॉल करने लगते हैं और कभी-कभी एकदम से कोल्ड बिहेवियर हो जाता है इनका, ऐसा भी मुझे फील हो रहा है। मुझे ऐसा दिख रहा है जैसे कि ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा बैड फील कर रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा। ये पर्सन काफ़ी मैनिपुलेटिंग किस्म के भी इंसान हो सकते हैं जो आपके पार्टनर हैं, ठीक है। ये पर्सन अपनी बात मनवाने के लिए ना किसी भी तरीके का खेल खेल लेते हैं, मतलब कि माइंड गेम ज़्यादा खेलते हैं ये पर्सन। बुरा मत मानना क्योंकि यहाँ पे जो एनर्जी आई है वही एनर्जी मैं आपको कह रही हूँ, ठीक है। मैं कोई यहाँ पे बटरिंग करने वाला काम नहीं करती हूँ। सो यहाँ पे जो आया है वही मैं आपको बता रही हूँ कि यस, ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा इस तरीके के इंसान हैं, ठीक है। यस, आपकी लाइफ में आपके पार्टनर आपको फाइनेंशियली भी काफ़ी ज़्यादा जो है ये पर्सन लॉस करवा चुके होंगे। हो सकता है कि इस पर्सन ने आपसे पैसे भी लिए हों, ठीक है ना। इसमें ये एनर्जी मुझे क्लियरली दिखाई दे रही है। क्लियर दिख रहा है कि यस, ये जो पर्सन है काफ़ी ज़्यादा मतलब कि आपको एक तरीके से परेशान करते हैं, या कहें तो आपको मेंटली डिस्टर्ब कर देते हैं, या फिर कहें तो इमोशनल ब्लैकमेल करना, जैसे कि हमारी बात को मान जाओ तुम बस, है ना। ये पर्सन का ऐसा भी होता है, कभी-कभी काफ़ी अलग से लगते हैं, जैसे लगता है कि जैसे कि ये हैं ही नहीं, है ना। तो मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है। यस, ये जो पर्सन है आपके कहीं ना कहीं देखिए the garden and the gate का कार्ड आया है। आज इस पर्सन को फील हो रहा है कि इन्होंने जो किया है ये कितना ज़्यादा गलत किया है। आपको अपने कंट्रोल में रखा, आपको चाहा कि इस पर्सन के मतलब कि जैसा इनका एक्शन रहे वैसा आप करो, जिसका जैसा इनका जो एक होता है ना जैसे कि हम किसी को अपना गुलाम बना लेते हैं तो जो हम कहें वही करें। तो यस, आपके पार्टनर यही सोच करके इनको काफ़ी ज़्यादा अलग सी एनर्जी फील हो रही है कि नहीं, ये हमने क्या कर दिया, ये मैंने क्या कर दिया। ऐसा नहीं करना चाहिए, किसी के ऊपर प्रेशर नहीं डालना चाहिए, किसी के ऊपर ब्लैक मैजिक या कहें तो आ, आ, किसी के ऊपर प्रेशर डालना ही नहीं चाहिए। ऐसी एनर्जी यहाँ पे दिखाई दे रही है आपके पार्टनर के अंदर, ठीक है। ये पर्सन को आज बहुत बहुत ज़्यादा फील हो रहा है कि ये कर क्या रहे हैं, इन्होंने अपने आप को, अपने आप के बंधन में आपको रखना चाहा जो कि गलत है, और ये पर्सन को आज एहसास हुआ है, ठीक है। देखिए जो पर्सन है ना आपके, एकदम से ऐसा दिख रहा है जैसे कि इनकी खुशियाँ जो है अपने हाथ में ही हैं, लेकिन ये खुशियों को कैसे, मतलब अब आपको कैसे मनाए, क्योंकि ऑलरेडी अपने इस बिहेवियर से आपके पार्टनर ने आपको नाराज़ कर दिया है, ठीक है। अब जो है कैसे होगा, कैसे होंगी चीज़ें, कैसा होगा ये मोहब्बत, ये प्यार, ये क्यों, ऐसा क्यों होता है, ठीक है। ऐसा मुझे दिख रहा है कि ये पर्सन को फील हो रहा है कि यार ऐसा क्यों हो रहा है मेरे साथ, ऐसा तो नहीं होना चाहिए था, ऐसी चीज़ें तो नहीं होनी चाहिए थी, फिर मुझे क्यों इतना ज़्यादा फील हो रहा है। देखिए ये पर्सन ने आपके साथ जो भी किया है इस पर्सन को आज अभी रियलाइज़ हो रहा है, ठीक है ना। मुझे यहाँ पे ये भी दिख रहा है जैसे कि ये जो पर्सन है आपके, देखिए एकदम से एक तरीके का मैं देखूँ ना तो आपसे प्यार बहुत करते हैं और ये पर्सन को बिल्कुल भी पसंद नहीं है कि आप इनको छोड़ करके किसी और को देखो भी, क्योंकि ये पर्सन क्या होता है ना कि इनको ऐसा लगता है कि आप इतनी ज़्यादा खूबसूरत हो ना कि आपको कोई भी चुरा के लेके जाएगा, है ना। तो ऐसा है, इसलिए ये पर्सन थोड़ा सा अपने कंट्रोल में आपको रखना चाहते हैं कि आप इनसे डरो, ठीक है। तो आपको खोने से ये पर्सन एकदम से डरते हैं और कहीं ना कहीं देखिए ये पर्सन के दिल में आपके लिए हाई वाइब्रेशन फील हो रहा है, या कहें तो एक तरीके से आपने रोज़ क्वार्ट्ज़ का ब्रेसलेट धारण किया हुआ है अभी मुझे लगता है, और आपका ये रोज़ क्वार्ट्ज़ आपके पार्टनर की तरफ ध्यान खींच रहा है, आपके पार्टनर का ध्यान खींच रहा है, ठीक है। मुझे ये दिख रहा है कि आप ना अपने लाइफ में आ, जैसे भी हो, लेकिन अभी जो है आपके पार्टनर को आपकी ज़रूरत है। अभी आपके पार्टनर चाहते हैं कि आप इनकी लाइफ में आ जाओ, चाहे जैसे आओ इनको नहीं पता है, बट ये पर्सन चाहते हैं कि आप इनकी लाइफ में आ जाओ, ठीक है। मुझे ऐसा दिख रहा है कि ये पर्सन आपके पास जो है ना आना चाहते हैं और आपके पास आ कर के एकदम से आपको जो कहते हैं ना कि पॉजिटिव फील करवाना या पॉजिटिव रहना, वो एनर्जी मुझे दिखाई दे रही है। ऐसा दिख रहा है फिफ्थ चक्र आर्केंजल गैब्रियल का कार्ड है जो कि मुझे बता रहा है कि आपके पार्टनर अपनी मन की बातें भी आज कह नहीं पा रहे हैं, ठीक है।
ये पर्सन को जिस तरीके से उदासी, जिस तरीके से परेशानी फील हो रही है ना, कहीं ना कहीं इनका एक तरीके से इनके पैर में बेड़ियाँ है ना पड़ गई हैं, ठीक है। मुझे ऐसा फील हो रहा है, ऐसा दिख रहा है कि आपके पार्टनर को बहुत ज़्यादा एनजाइटी हो रही है, बहुत ज़्यादा ही एनजाइटी हो रही है। आपके पार्टनर को इतनी प्रॉब्लम हो रही है कि ये पर्सन के दिल में, दिमाग में जो भी चीज़ें चल रही हैं वो आपसे बता नहीं पा रहे हैं और इस बात का दुख इनको बेहद है, ठीक है। आपके पार्टनर को इस बात का दुख बेहद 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 है, ठीक। आपके पार्टनर आपको शायद समझ नहीं पा रहे हैं या आप उनको नहीं समझ पा रहे हो, ऐसा मुझे फील हो रहा है। ऐसा दिख रहा है कि ये पर्सन काफ़ी एनजाइटी को फील कर रहे हैं, काफ़ी पेन फील कर रहे हैं और इनको कोई आइडिया नहीं है कि ये आखिर इनके साथ हो क्यों रहा है, ये सारी चीज़ें इनके साथ ही क्यों हो रही हैं, ये सारी चीज़ें इनके साथ क्यों हो रही हैं, आखिर क्या रीज़न है, इस पर्सन को कोई आइडिया नहीं लग रहा है। तो कहीं ना कहीं ये पर्सन अपने आप को तकलीफ़ में, दर्द में फील करते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं, ठीक है। ऐसी फीलिंग, ऐसी एनर्जी मुझे क्लियरली नज़र आ रही है, ठीक है। चलिए कुछ और कार्ड्स निकालते हैं, देखते हैं कि क्या है कार्ड्स की एनर्जी आपके लिए। ओके, और आपने रून्स की रीडिंग देखी कि नहीं? मैंने डाइस रीडिंग करी थी, ठीक है, डाइस रीडिंग करी थी, आपको ज़रूर देखनी चाहिए थी। आप दोपहर में आज वीडियो अपलोड हुई थी, दोपहर की वीडियो ज़रूर देखा करिए क्योंकि उसमें भी कुछ खास इन्फॉर्मेशन रहती है आप लोगों के लिए। गाइड करें मुझे। डिसीट का कार्ड क्यों है angels? Oh, queen of swords, four of cups. देखिए ये जो पर्सन है ना, ये किसी फीमेल पर्सन के कंट्रोल में भी है। मुझे ऐसा दिख रहा है कि आप दोनों के बीच में जो रिलेशन है ये ख़तरे में क्यों पड़ा है, आपने कभी गौर किया है? अगर किया है तो आपको लगा होगा, आपको पता होगा कि कोई फीमेल पर्सन ही है जिसकी वजह से आप दोनों के बीच में यहाँ पे इतनी ज़्यादा तकरार, इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम्स आई हैं, इतना ज़्यादा जो इशू हो रहा है आप दोनों के बीच में, ये किसी फीमेल पर्सन के कारण से ही हो रहा है। और कोई फीमेल पर्सन जो है ना आपके पार्टनर को भड़काती भी है आपके ख़िलाफ़, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे जो फीमेल पर्सन है काफ़ी अलग की एनर्जी की मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही है, ठीक है, मुझे ऐसा दिख रहा है। और मुझे ऐसा दिख रहा है जैसे कि आपके कार्ड्स में क्लियर क्लियर दिखाई दे रहा है कि यस, ये जो फीमेल पर्सन है ना, आपको लेकर के काफ़ी एक होता ना जैसे कि निगेटिव माइंडसेट है इस फीमेल पर्सन का। हो सकता है कि ये आपके पर्सन की कोई लगती होंगी, है ना, कोई भी रिलेशन में रख लगती होंगी, बट मुझे ज़्यादातर दिख रहा है कि यस, ये फीमेल पर्सन के वजह से ही आपके पर्सन के माइंड में कड़वाहट इतनी भरी पड़ी है। ठीक है, ओके, गाइड करें angels. The garden and the gate का कार्ड क्यों है यहाँ पे? The garden and the gate का कार्ड क्यों है यहाँ पे? गाइड करें angels. Okay, seven of wands, yes, परेशानी यहाँ पे आपके पार्टनर को फील हो रही है। आपके पार्टनर बार-बार परेशान हो रहे हैं कि आखिर ये सारी चीज़ें क्यों हो रही हैं, क्यों हो रही हैं इनकी लाइफ में इतना ज़्यादा, इतना ज़्यादा लाइफ में स्ट्रगल, इतना ज़्यादा प्रॉब्लम आखिर क्यों हो रहा है। कहीं ना कहीं देखिए आपके पार्टनर जो है ना एक तरीके का जो कह सकते हैं ना कि अपने आप से लड़ाई करते हुए दिखाई दे रहे हैं, या आपके लिए थोड़ा सा अपने आप को जो जोखिम में डालते हुए दिखाई दे रहे हैं। ठीक है, मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि यस, आपके पार्टनर को ना इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है कि मतलब उससे ये पर्सन डील ही नहीं कर पा रहे हैं, उससे ये पर्सन कहीं ना कहीं फ्रस्ट्रेट हो रहे हैं, कहीं ना कहीं इनकी लाइफ में जो चल रहा है ना ये काफ़ी ज़्यादा अनएक्सपेक्टेड है, जिसकी वजह से यहाँ पे काफ़ी तकलीफ़ हो रही है। ओके, एंजल ऑफ लव का कार्ड क्यों है? मुझे लगता है कि आपके लाइफ में ना कोई ऐसा ज़रूर है जो कि आपको खुश नहीं देखना चाहता है आपके पार्टनर के साथ, कोई तो है ऐसा। गाइड करें एंजल्स। एट ऑफ सॉर्ड्स, ठीक है, ठीक है, एट ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी क्लियर बता रही है कि यस, आपकी लाइफ में एट ऑफ सॉर्ड्स काफ़ी ज़्यादा तकलीफ़ और काफ़ी पेन हो रहा है अब इस पर्सन को, और ये पर्सन सोच रहे हैं कि आप ही इनके हमदर्द हो, आप ही हो जो जिससे इनके जो दिल की जो फीलिंग्स हैं, जो इमोशंस हैं, ये पर्सन आपसे कह सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे दिख रहा है कि यस, आपसे इनके दिल का हर एक दर्द, हर एक तकलीफ़ जो है ना ये पर्सन शेयर कर सकते हैं, और ये पर्सन ने आपका भी विश्वास तोड़ दिया है, आपको भी तकलीफ़ दी है, तो यस, आपके पार्टनर आपको छोड़ करके आपको तकलीफ़ दे करके काफ़ी अब पछतावा करते हुए मुझे नज़र आ रहे हैं। अब इनको आपका प्यार समझ में आ रहा है कि आपने इनको कितना प्यार दिया है और आपने इनको कितना सपोर्ट दिया है, ठीक है। यहाँ पे क्लियरली दिख रहा है कि लाइफ में इस तरीके की एनर्जी, इस तरीके की फीलिंग्स कहीं ना कहीं आप दोनों की लाइफ में रही हैं, ठीक है। ओके, एस ऑफ पेंटिकल्स, आपके पार्टनर को बात भी करना है आपसे, एनर्जी आ रही है कि इनको बेचैनी हो रही है बात करने का, चूँकि ये पर्सन अपने मन की जो बात है जो आज तक इन्होंने छुपा के रखी या कड़वाहट जो है ये पर्सन को आपसे रिलेटेड जितनी कड़वाहट है इनके मन में वो कड़वाहट इनको निकालनी है, ठीक है। वो एनर्जी मुझे क्लियरली दिख रहा है कि वो कड़वाहट इनको अपने दिल से, अपने मन से निकालनी है और इसीलिए ये पर्सन आपसे बात करना चाहते हैं, मुझे क्लियरली दिख रहा है, ठीक है। ओके, एनजाइटी का कार्ड क्यों है? पेज ऑफ वॉन्ड्स, ठीक है। आपके पार्टनर को स्ट्रेस इसलिए भी हो रहा है क्योंकि आपने भी इनको छोड़ दिया है, आपने भी अब इनका पूछताछ करना या फिर इनके हाल चाल को लेना बंद कर दिया है और अब इस पर्सन को फाइनली रियलाइज़ हो रहा है कि ये जो हो रहा है ये ठीक नहीं हो रहा है, मैं उसके मैसेज का वेट कर रहा हूँ, उसका मैसेज नहीं आ रहा है, उसका कॉल नहीं आ रहा है, उसकी कोई खोज खबर ही नहीं है। तो यस, आपने पूरी तरीके से इस पर्सन को एहसास दिला दिया है कि तुम, तुम जो है ना वो कभी तुम सुधरोगे नहीं, ठीक है। आपने इनको बता दिया है और ये पर्सन अभी भी आपके मैसेज का, कॉल का वेट करते हुए मुझे दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। चलिए कुछ और कार्ड्स निकालते हैं, आपके लिए निकालते हैं। गाइड करें angels, universe and sisters. Okay, guide करें angels. Okay, second chakra, hmm, okay, all tied up, cornucopia का कार्ड है। ओके, ये आपकी एनर्जी हम निकाल रहे हैं। सेवन चक्रा, चक्रा का इसमें बहुत अहम रोल है, ठीक है। मुझे खास तौर से दिख रहा है चक्रास का, जो कि आपका भी चक्रा बता रहा है और आपके पार्टनर का भी बता रहा है। स्ट्रॉन्ग वार्निंग का कार्ड है नंबर टेन। देखो, जो भी हो रहा है, जैसा भी हो रहा है, आपको काफ़ी प्रॉब्लम हो रही है। लाइफ में ऐसा दिख रहा है कि आपको ये सारी चीज़ें जो हो रही हैं कहीं ना कहीं आपको प्रॉब्लम दे रही हैं, ठीक है। आपको ऐसा लग रहा है जैसे कि आप इस ब्रेकअप से काफ़ी परेशान मुझे नज़र आ रहे हो। ऐसा दिख रहा है कि रिलेशनशिप में जैसा भी है, जो भी है, कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं आ, वो जो है ना प्रॉब्लम दे रहा है, ठीक है। मुझे ऐसा फील हो रहा है कि यस, आपके और आपके पार्टनर के बीच में जो जो क्लियर है ना, जो क्लियर है, एकदम आप आ, सोच नहीं सकते थे कि ऐसा आ, जो है ना, ऐसा आ, आपके साथ होगा, ठीक है। क्योंकि मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि आपके जो आ, आपके जो पार्टनर हैं उनकी तरफ से कोई एक्शन, कोई डिसीज़न न मिलने के कारण से कहीं ना कहीं आप भी स्टक हो गए हो और बार-बार आप सोच रहे हो अपने पार्टनर के बारे में। देखो, आप जो है ना अपने पार्टनर के बारे में बहुत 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 ज़्यादा जो है ना आ, सोचते हो और सोच करके थोड़ा सा एक होता है ना जैसे कि टेंशन ले लेना है ना, तो वो टेंशन भी आप ले लेते हो। मुझे ख़ास तौर से ऐसी एनर्जी दिखाई दे रही है कि यस, आपकी लाइफ में आपको कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ चीज़ों का सामना करना पड़ रहा है, आपसे रिलेटेड कुछ ना कुछ चीज़ों का सामना करना पड़ रहा है। यस, आपकी लाइफ में आपके पार्टनर ने जो किया, जैसा किया, कहीं ना कहीं इससे जो है ना आपको तकलीफ़ ज़रूर पहुंची है। कहीं ना कहीं आपका चक्रा भी ब्लॉक है, जिसकी वजह से आप अपने आप को स्टक पा रहे हो, आप अपनी लाइफ को आगे नहीं बढ़ा पा रहे हो। फ्यूचर तो देख रहे हो कि बहुत बेहतरीन हो सकता है अगर आप वर्क करो अपने आप के ऊपर तो, ठीक है, लेकिन आप यहाँ से बाहर ही नहीं निकल पा रहे हो। आपको काफ़ी, आप काफ़ी हताश हो, काफ़ी परेशान हो, अपने आप को आपने एक घर में बंद कर लिया है, ना किसी से बोलना ना कुछ करना, ऐसी एनर्जी भी फील हो रही है। देखो, आपने अपनी हिम्मत कहीं ना कहीं ना सब कुछ यूनिवर्स के ऊपर सरेंडर कर दिया है एकदम से। ऐसा मुझे फील हो रहा है कॉर्नकोपिया कार्ड से कि आपको बहुत हैप्पीनेस मिलने वाली है। आपको ऐसा लगता है कि मेरे पास सारी खुशियाँ होंगी, सारी अबंडेंस, प्रोस्पेरिटी, हैप्पीनेस एकदम से मेरी लाइफ में, लाइफ में एकदम से आएंगी ही आएंगी, ऐसा मुझे फील हो रहा है आपके लिए। देखो, ऐसा भी दिख रहा है जैसे कि आप, आप जो है ना अपने थ्रोट चक्रा के साथ साथ मुझे दिख रहा है कि सेवन चक्रा पे भी काम करते हुए दिखाई दे रहे हो। ऐसा लग रहा है जैसे कि सॉरी, आपके जो पार्टनर है ना, देखो आपको मैसेज नहीं कर रहे हैं, कॉल नहीं कर रहे हैं, तो परेशान तो खैर हो ही आप, लेकिन मुझे ये भी दिख रहा है कि यस, आप अपनी लाइफ में थोड़ा सा आगे बढ़ना चाहते हो, ठीक है। मुझे ये दिख रहा है कि यस, आप मैनिफेस्टेशन कर रहे हो, हीलिंग कर रहे हो अपने आप की, ब्रेसलेट पहन रहे हो, बहुत सारी चीज़ें कर रहे हो, जैसे कि सेवन चक्रा का पिरामिड आपने रखा है। मेरे से जो भी लोग लेते हैं तो उनको मैं बताती हूँ ना कि कैसे यूज़ करना है और कैसे हीलिंग करनी है अपनी, तो सेम वही एनर्जी यहाँ पे आती हुई दिखाई दे रही है। लोग अपने सेवन चक्रा को हील हील करते हुए दिखाई दे रहे हैं। वॉकिंग अवे का कार्ड ये बता रहा है कि यस, आपकी लाइफ में अब अबंडेंस, प्रोस्पेरिटी, हैप्पीनेस आती हुई दिखाई दे रही है। आपको लग रहा है आप बाहर निकलना चाहते हो, अपने आप को, अपनी ज़िंदगी को एंजॉय करना चाहते हो। मुझे ऐसी भी फीलिंग आपकी नज़र आ रही है, ऐसी एनर्जी में है आपकी, ठीक है। आप सोच तो रहे हो कुछ करना पड़ेगा, कुछ एक्स्ट्रा करना पड़ेगा अपने आप को पॉजिटिव करने के लिए, अपने आप को आगे ले जाने के लिए, अपने आप को कहते हैं ना कि अपने आप को पुश करना होगा, पुश करो तभी जाके कुछ हो पाएगा, ठीक है। तो ऐसी एनर्जी मुझे फील हो रही है। गाइड करें एंजल्स। ओके, the chariot की एनर्जी है। एकदम से आप सोच तो रहे हो चैरियट की एनर्जी से कि यस, आपके लाइफ में आपके पार्टनर जो है आपकी लाइफ में आए, आपकी लाइफ को बहुत ज़्यादा जो है ये कहते हैं ना कि आपकी लाइफ को बहुत ज़्यादा सूटेबल करें, ठीक है। तो मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि यस, आपके पार्टनर जो है ना आपको अपनी लाइफ में पाले, ठीक है, आ, वो आ, मुझे फील हो रहा है, ठीक। मुझे ऐसा फील हो रहा है कि यस, आपके और आपके पार्टनर के बीच की एनर्जी एकदम से क्लियर है कि आप चाहते हो कि आपकी लाइफ में हैप्पीनेस, प्रोस्पेरिटी, अबंडेंस आए ही आए। और यहाँ पे क्लियर दिख रहा है कि यस, आप आप जो भी चाहते हो, जैसा भी चाहते हो, कहीं ना कहीं आप अपने पार्टनर को लेकर के जो सीरियस होते चले जा रहे हो ना, वो एनर्जी मुझे क्लियरली नज़र आ रही है, ठीक है। ऐसा मुझे फील हो रहा है कि यस यस आप अपनी लाइफ में बहुत ज़्यादा हैप्पी रहना चाहते हो। आप आप हैप्पीनेस को एकदम से जो कहते हैं ना कि हैप्पीनेस को एकदम से अट्रैक्ट करते हुए मुझे नज़र आ रहे हो, ठीक है। क्वीन ऑफ पेंटिकल्स, एकदम से दिख रहा है कि आप आप लकी हो, आप जानते हो कि आप लकी हो, आप सक्सेसफुल हो, आप कुछ भी कर सकते हो, लेकिन कहीं ना कहीं ना मैं आपके अंदर वो दिख रही हूँ ना, वो प्यार मोहब्बत वाली जो बातें हैं, वो प्यार मोहब्बत जो आपका दिखाना है, जो आपका करना है। होता है ना कि माँ की ममता कभी ख़त्म नहीं होती, चाहे बच्चा कितनी भी गलती कर ले, है ना, माँ की ममता कभी ख़त्म नहीं होती। तो वही हो रहा है आपके साथ, आप भी सेम वही एनर्जी में हो, आप काफ़ी इमोशनल हो, ठीक है। वो एनर्जी मुझे नज़र आ रही है। वाओ, टेन ऑफ कप्स का कार्ड आ गया कॉर्नकोपिया के पास। एकदम से फैमिली चाहते हो ना, फैमिली चाहते हो, यस दिख रहा है कि फैमिली रीयूनियन, आप इस तरीके का कुछ पिकनिक वगैरह पे भी जाना चाहते हो। ऐसा दिख रहा है कि जैसे कि आपको जो है आपको जो है प्यार मोहब्बत है और प्यार मोहब्बत हो करके आपके साथ जो रिलेशनशिप है ना वो स्टार्ट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी मुझे नज़र आ रहा है। ऐसा दिख रहा है कि यस आपके पार्टनर आपके साथ आपकी लाइफ में आ जाए, यही बहुत है आपके लिए, यही बहुत है, क्योंकि दिख रहा है कि यस आपके पार्टनर आपको ले करके अपनी लाइफ में आ जाए, ये बहुत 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 आ, एक होता है ना कि जैसे कि हैप्पी वाली न्यूज़ है, ठीक है, वो एनर्जी मुझे क्लियर दिखाई दे रही है। चलिए ओके, फाइव ऑफ कप्स, आपको काफ़ी याद भी आ रही है अपने पार्टनर की, आपको सैडनेस भी हो रहा है कि यार ये क्या हो गया, कहीं ना कहीं आपको कुछ उदासी, कुछ पुराने बातें भी याद आ रही हैं। ऐसा लग रहा है कि यार क्या हो रहा है मेरी लाइफ में, ये क्यों हो रहा है, उसकी याद बार बार क्यों आ रही है। आप इग्नोर करने की भी कोशिश कर रहे हो, अपने आप को हील करने की भी कोशिश कर रहे हो, फिर भी आप नहीं कर पा रहे हो, क्योंकि कहीं ना कहीं आपको यादें जो है ना जकड़ के बैठी हैं और वो यादों से आप अपना पीछा नहीं छुड़ा पा रहे हो, ठीक है, ऐसा मुझे फील हो रहा है। ओके, वॉकिंग अवे का कार्ड क्यों है, वॉकिंग अवे का कार्ड क्यों है यहाँ पे? एस ऑफ स्वॉर्ड्स, ओके ठीक है, तो मुझे दिखता है कि यस आप अपनी लाइफ में आगे तो बढ़ना चाहते हो, क्लियर है कि आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ना चाहते हो। नाइट ऑफ कप्स के एनर्जी के अनुसार से लाइफ में आगे बढ़ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, है ना। लाइफ में आगे बढ़ना बहुत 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 ज़्यादा ज़रूरी है। और यस ये जो है आप अपने पार्टनर को देख करके फील करके यहाँ पे दिखाई दे रहे हो। और मुझे ऐसा दिख रहा है कि आपके जो पार्टनर हैं एकदम से कहते हैं ना कि अपने पार्टनर के ऊपर आप कहीं ना कहीं नज़र रखते हो, ठीक है। मुझे ऐसा फील हो रहा है कि यस आप अपने पार्टनर के ऊपर नज़र भी रखते हो और ख़ास तौर से नज़र रखते हो कि ऑनलाइन कब आ रहे हैं, कब तक जगे हैं, क्या कर रहे हैं, कब तक घर आए, ऐसा कुछ जो है ना आप उनके कुछ अपडेट्स जो है ना जानने की कोशिश करते रहते हो। मुझे यहाँ पे ये फील हो रहा है। चलिए कुछ और कार्ड्स निकालते हैं। क्या निकालेंगे अब हम? आपके पार्टनर का नेक्स्ट एक्शन क्या होगा इस इस कनेक्शन के लिए। तो चलिए नेक्स्ट एक्शन के लिए मैं हमेशा ये कार्ड यूज़ करती हूँ, तो यही कार्ड मैं आज भी यूज़ करने वाला हूँ। ये मेरा फेवरेट कार्ड है, मतलब फेवरेट कार्ड्स में से एक है। ऐसे तो मेरे बहुत सारे फेवरेट्स कार्ड हैं, बट ये स्पेशली नया में यही आया है तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। इसकी एनर्जी मुझे काफ़ी अच्छी लगती है। जो भी मैं क्वेश्चन पूछती हूँ इसका एक्यूरेट आंसर देता है ये डेक मुझे। ओके, गाइड करें एंजल्स, गाइड करें एंजल्स। ओके, मेरे व्यूअर्स के पार्टनर का नेक्स्ट एक्शन क्या होगा और कब होगा, गाइड करें।
Okay, the star, wow, six of wheel का कार्ड है, ठीक है। Ace of swords, okay, eight of swords, nine of swords, okay. Bottom of the deck है यहाँ पे the lovers, wow, the lovers का कार्ड है। <laughs> आपके पार्टनर एक्शन तो लेने वाले हैं, मैं आपको क्लियर कर दूं, अगर आप कंफ्यूजन में हो कि आपके पार्टनर एक्शन लेंगे कि नहीं लेंगे, तो आप ये क्लियर हो जाओ कि आपके पार्टनर एक्शन लेंगे। क्यों? क्योंकि ये पर्सन तकलीफ़ में, दर्द में लगातार रहेंगे और इनको जो तकलीफ़ें हैं, जो दर्द हैं, इनको बर्दाश्त नहीं होगा, ठीक है। आपसे रिलेटेड जो भी बातें रहेंगी, इनका माइंड डिस्टर्ब होगा और ये पर्सन ये पर्सन जो है ना बहुत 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 ज़्यादा परेशान रहेंगे, ठीक है। ये पर्सन की एनर्जी मुझे क्लियर दिखाई दे रही है कि ये पर्सन अपने आप को इतना ज़्यादा स्ट्रेस फ्री स्ट्रेस फील करेंगे कि मतलब अपने आप को ठगा हुआ महसूस करेंगे आपके पार्टनर, अपने आप को तकलीफ़ में जो है डालेंगे ये पर्सन। मुझे यहाँ पे ये भी दिख रहा है कि यस, ये जो पर्सन है, ये जो पर्सन है काफ़ी ज़्यादा तकलीफ़ में, काफ़ी ज़्यादा दर्द में मुझे नज़र आ रहे हैं। साथ ही साथ मैं ये भी देख पा रही हूँ कि यस, ये जो पर्सन है एट ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी में है, eight of eight of swords की एनर्जी क्लियर बता रही है कि यस, आपके पार्टनर आपको लेकर के थोड़ा सा थोड़ा सा एक सैड एनर्जी में तो रहेंगे ही रहेंगे, लेकिन ये इनको क्लैरिटी भी काफ़ी हद तक आ जाएगी। इनको क्लैरिटी इसलिए आ जाएगी क्योंकि ये जो पर्सन है ना आपको लेकर के डीपली सोचेंगे कि यस, ये क्या हो रहा है मेरे साथ, ये क्यों हो रहा है मेरे साथ, ये आखिर क्यों हो गया मेरे साथ, ऐसा तो नहीं होना चाहिए था मेरे साथ, ऐसी बातें तो नहीं करनी चाहिए थी उसे, है ना। बहुत सारी चीज़ें जो है ना आपके पार्टनर डीपली सोचने वाले हैं। डीपली सोच करके, डीपली फील करके ये पर्सन को फील होगा कि यस, आपके साथ अपने रिलेशनशिप को कैसे सही करना है, अपने रिलेशनशिप को कैसे बनाना है, ये पर्सन को कहीं हद तक क्लैरिटी आ जाएगी। सिक्स ऑफ व्हील का कार्ड कॉम्प्रोमाइज़ की बात करता है, इक्वल गिव एंड टेक की बात करता है, आपको आपका अधिकार देने की बात करता है। तो यस, ये जो पर्सन है आपके साथ यूनियन तो करेंगे ही, रीयूनियन करेंगे ही, लेकिन साथ ही साथ ये जो पर्सन है इनको रियलाइज़ भी होगा और इसलिए ये पर्सन माफ़ी भी मांगेंगे आपसे, ठीक। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि ये पर्सन आपके साथ इक्वल गिव एंड टेक करने वाले हैं। हो सकता है कि ये पर्सन आपके गोद में सर रख करके रोने भी लगे, क्योंकि आपसे जो एहसास है ना वो बहुत अलग है, बहुत स्पेशल है, ठीक है। और साथ ही साथ द स्टार की एनर्जी है, द स्टार की एनर्जी आप लोग देख रहे हैं, होप की बात करता है ये कार्ड, है ना। तो आप होप रखो, आप टेंशन नहीं लो, आपकी लाइफ में आपके पार्टनर का आना मुझे क्लियरली दिख रहा है, ठीक है।
ओके, अब हम क्या बात करेंगे, देखते हैं कि क्या है आपके पार्टनर का कब तक एक्शन आ जाएगा। तो मैं आपको कार्ड्स की एनर्जी देख करके बता रही हूँ कि यस, आपके पार्टनर का एक्शन तो देखने को मिलेगा, लेकिन यहाँ पे एनर्जी कुछ बता रही है कि थोड़ा सा टाइम लगेगा, इतनी जल्दी एक्शन आपके पार्टनर का देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। फिर भी टाइम लिमिट मैं आपको बता दे रही हूँ। मुझे टाइम लिमिट नंबर नाइन दिख रहा है, ठीक है, नंबर नाइन यानी कि नाइन डेज़ नाइन आवर्स भी हो सकते हैं, बट कम चांसेस हैं, ठीक है। नाइन डेज़ नाइन वीक्स, ठीक है, ऐसा मुझे नज़र आ रहा है कि यस आपके जो पार्टनर हैं इतने टाइम में वापस आएंगे, ठीक है। आपको कोई ना कोई कॉल मैसेज ज़रूर करने वाले हैं ये पर्सन, तो टेंशन नहीं लो, ठीक है ना। सो ओवरऑल रीडिंग में मुझे यही दिख रहा है आपके कार्ड्स में, ठीक है। सो ये है आपकी रीडिंग। तो मैं ब्रेसलेट के बारे में आपको थोड़ा सा इन्फॉर्म कर देती हूँ क्योंकि मेरा काम है, और जो लोग ब्रेसलेट के बारे में नहीं जानना चाहते हैं रीडिंग यहीं पे स्टॉप कर सकते हैं, लेकिन सुन लो, फ़ायदा करेगा, ठीक है। कभी आया काम ही आ सकता है, है ना, क्योंकि ज्ञान की बातें हमेशा देखनी चाहिए, है ना, कभी वो बेकार नहीं जाती हैं। ये जो ब्रेसलेट है सिट्रीन ब्रेसलेट है, ठीक है। ये जो ब्रेसलेट है आप लोग देख रहे हैं मेरे हाथ में, इस ब्रेसलेट का नाम है सिट्रीन, ठीक है, सिट्रीन ब्रेसलेट है ये। सिट्रीन ब्रेसलेट से क्या होता है, देखो, अगर आप अपने गुरु को मजबूत करना चाहते हो, फाइनेंशियली स्ट्रांग बनना चाहते हो, ठीक है, आपका वैवाहिक जीवन सुखी रहे उसके लिए चाहते हो, या फिर आपकी लव लाइफ अच्छी चले, या आपके जो पार्टनर हैं वो आपसे शादी करें, यानी कि मन चाहा प्यार आपको पाने के लिए ये ब्रेसलेट को यूज़ करना चाहिए। सिट्रीन ब्रेसलेट स्पेशली इसी चीज़ के लिए आता है कि धन संपत्ति, है ना, और साथ ही साथ आपकी लव लाइफ या फिर आपका वैवाहिक जीवन काफ़ी अच्छा खासा चले, उसके लिए ये ब्रेसलेट यूज़ किया जाता है। आप लोग स्क्रीन पे देख रहे हैं, बहुत ही क्लियर दिख रहा है आपको, है ना, ये ब्रेसलेट जिसके बीड्स कुछ इस प्रकार हैं। आप चाहें तो गोल वाली बीड्स में भी इसको ले सकते हैं और ऐसी वाली में भी ले सकते हैं, ठीक है। मेल फीमेल कोई भी पहन सकता है, आपके बच्चे पहन सकते हैं। अगर जिसका गुरु वीक है, कमज़ोर है, जिसे धन हानि होती रहती है, जिसे धन का आगमन नहीं होता है, साथ ही साथ आपका पारिवारिक जीवन भी सुखमय नहीं है, यानी कि काफ़ी कष्टदायक है, घर वाले आपके हस्बैंड जो है या आपकी वाइफ है, आप दोनों के बीच में जमती नहीं है, ठीक है, या फिर आपके सास ससुर जो हैं आपके अगेंस्ट हैं, ठीक है, यानी कि आपका घर बसने नहीं दे रहे हैं, तो आप उनके लिए भी यूज़ कर सकते हो ये, ठीक है, क्योंकि ये जो सिट्रीन ब्रेसलेट है इन सारी समस्याओं का समाधान करके देता है। आपके लाइफ में पैसे का आगमन होता है, आपका बिजनेस अच्छा खासा चलने लगता है, आपकी लाइफ में आपकी फैमिली लाइफ काफ़ी अच्छी होती है, और हाँ, ये बच्चे के लिए भी काफ़ी अच्छा होता है, ठीक है। तो यानी कि जिसके बेबी होने में प्रॉब्लम होती है उसके लिए भी काफ़ी अच्छा होता है। साथ ही साथ ये पेट के रोगों में भी काफ़ी प्रॉफिटेबल है, यानी कि अगर डाइजेशन से रिलेटेड आपको प्रॉब्लम है, पेट से रिलेटेड अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप इस ब्रेसलेट का यूज़ कर सकते हैं। इस ब्रेसलेट के अनेकों लाभ हैं जो कि मैं अगर बताने बैठूँ तो आप जो है ना सुनने से मतलब कि वक्त कम पड़ जाएगा, ठीक है। तो ये ब्रेसलेट ज़रूर लीजिए अगर आप लेना चाहते हैं। अगर आप पुखराज धारण नहीं कर सकते हैं, ये है पुखराज जो मैंने वियर किया हुआ है, इसको पुखराज कहते हैं और सेम काम करता है ये, ठीक है, सिट्रिन ब्रेसलेट। तो आप ज़रूर ज़रूर इस ब्रेसलेट को पहनिए, आपको काफ़ी अच्छा खासा फ़ायदा होगा, ठीक है। तो अब ऑर्डर करने के लिए स्क्रीन पे जो नंबर दिया गया है इस नंबर पे कांटेक्ट कीजिए, इसका स्क्रीनशॉट भेजिए या फिर इसका नेम भेजिए सिट्रिन, ठीक है, सिट्रिन लिख करके भेजिए। इसका क्या प्राइस है आपको जो है बता दिया जाएगा। और वीडियो को देख करके इसके बेनिफिट्स को देख लीजिए, उसके बाद ही आप कांटेक्ट कीजिएगा, वरना कुछ लोग हैं जो कि वहाँ पे भी कह रहे हैं कि वहाँ पे भी बेनिफिट बताइए, तो उतना पॉसिबल नहीं हो पाता है, ठीक है। लेकिन मैं कोशिश करूँगी कि मैं इसके कुछ पिक्स को रेडी करवाऊँ और उस पर ही लिखवा दूँ, आप लोगों को आसानी रहेगी, ठीक है। तो अगर आप ये ब्रेसलेट लेना चाहते हैं तो ज़रूर कॉन्टैक्ट कीजिए। चलिए फिर मिलते हैं फिर, फिर किसी नई रीडिंग में, तब तक के लिए बाय बाय। हेलो एवरीवन, आज हम बात करने वाले हैं टाइगर आई ब्रेसलेट के बारे में। तो टाइगर आई ये जो ब्रेसलेट है ये क्या है, देखो सबसे पहले तो ये ब्रेसलेट बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है। अगर आपको जस्ट अ मिनट मैं क्लियर करके दिखाती हूँ आपको। ये देखो कितना खूबसूरत है ये ब्रेसलेट, जिस तरीके से कैमरे में दिख रहा है ठीक आपको यही ब्रेसलेट मिलेगा मेरे पास, ठीक है। ये ब्रेसलेट बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है, बहुत ज़्यादा खूबसूरत। देख रहे हो आप लोग, इसकी लाइट देखो और इसको जो है मैं ऐसे करूँगी तो ये अपना कलर भी चेंज करेगा, ठीक है। तो ये जो ब्रेसलेट है इसका बेनिफिट मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले बर्थ डेट वालों की बात कर लेते हैं। तो जिसका बर्थ नंबर टू और नंबर सेवन है, ठीक है। जैसे कि किसी का जो है डेट ऑफ बर्थ हो गया दो तारीख डैश डैश डैश, ठीक है, या फिर ग्यारह तारीख डैश डैश डैश, ठीक है, तो आप लोग ये पहन सकते हैं, ठीक है, ये आप लोग पहन सकते हैं तारीख वाले। ठीक इसी तरीके से सात तारीख वाले भी पहन सकते हैं, या पच्चीस तारीख वाले भी पहन सकते हैं, या सोलह तारीख वाले भी पहन सकते हैं, ठीक है। ये जो ब्रेसलेट है टाइगर आई, ये जो है आपको काफ़ी प्रोटेक्ट करता है, प्रोटेक्टिव है ये। इस स्टोन को हम कह सकते हैं कि ये जो एविल आई से जो है आपको प्रोटेक्ट करता है, निगेटिव एनर्जी से प्रोटेक्ट करता है, आपको कॉन्फिडेंस देता है, सेल्फ कॉन्फिडेंस की जिसके अंदर कमी है उसको ये पूरी करता है, ठीक है। साथ ही साथ अगर आप आप अपना रूट चक्रा, ठीक है, और सोलर प्लेक्सिस चक्रा अगर बैलेंस करना चाहते हैं, जागृत करना चाहते हैं तो यस आप इसको ज़रूर पहनिए, ठीक। और साथ ही साथ अगर आप जो है अपने लाइफ में काफ़ी निगेटिविटी से घिरे पड़े हैं तो आप इसको जो है वियर कीजिए, ठीक है। ये जो ब्रेसलेट है काफ़ी ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स के साथ आपको जो है मिलता है और इससे जो है आपका माइंड फोकस होता है, ये आपके स्टेमिना को इम्प्रूव करता है। साथ ही साथ ये जो है आपके जो कह सकते हैं ना कि आपकी ऑरा को भी क्लीन करता है, ठीक है। आपके जो भी डाउट्स होते हैं उसको क्लीन करता है, यानी कि आपके मन में अगर कन्फ्यूज़न होती है, आपको कॉन्फिडेंस लेवल कमी आती है, यानी कि अगर आप चाहो कि मुझे ये काम करना है करना है करना है, लेकिन आप वो काम नहीं कर पाते हो, तो यस आप इस ब्रेसलेट का यूज़ करो, आपको काफ़ी अच्छा जो है रिज़ल्ट मिलेगा, ठीक है। इससे आपकी विशेष भी पूरी होती है, आप इससे अपनी विशेष भी पूर कर, पूरी कर सकते हो। और ये जो है आपकी बॉडी के लिए भी काफ़ी अच्छा होता है, आपके पेट के लिए भी काफ़ी अच्छा होता है। और अगर मैं कहूँगी कि अगर आपको अपना कंसंट्रेशन पावर बढ़ाना है तो यस आप ये जो है ना ब्रेसलेट पहनो, टाइगर आई ब्रेसलेट, क्योंकि इससे जो है बहुत ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा लोगों को अच्छा रिजल्ट मिलता है और लोग इसको यूज़ करते हैं। और मैं तो इसको रिंग भी देती हूँ बहुत सारे लोगों को, अगर जो लोग रिंग लेना चाहते हैं उनको रिंग भी मैं प्रोवाइड करती हूँ। तो टाइगर आई ब्रेसलेट आप ज़रूर पहनिए, बहुत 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 अच्छा है ये ब्रेसलेट, ठीक है। इसे ऑर्डर करने के लिए स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे कांटेक्ट कीजिए, ठीक। चलिए दूसरे ब्रेसलेट की बात करते हैं। ओके, सो दूसरा ब्रेसलेट है सेलेनाइट का ब्रेसलेट। ये देखिए वाइट कलर का है ये ब्रेसलेट सेलेनाइट, ठीक है। इसको भी फोकस करके मैं आपको दिखाती हूँ, बहुत ही प्यारा ब्रेसलेट है ये भी, ठीक है। ये देखिए ये है सेलेनाइट, ठीक है। ये बहुत ही प्यारा ब्रेसलेट है सेलेनाइट का ब्रेसलेट, जिसको यूज़ करने के लिए आपको किस चीज़ के लिए इसको यूज़ करोगे तो अपनी एनर्जी, जितनी भी एनर्जी है, जो ब्लॉक एनर्जी है, उसको क्लीन करने के लिए आप इस ब्रेसलेट का यूज़ करने वाले हैं, ठीक है। आप इस ब्रेसलेट को यूज़ करेंगे। साथ ही साथ आपकी जो एनर्जी है जो काफ़ी पॉजिटिव हो, ठीक है, हीलिंग करना चाहते हो आप अपनी, ठीक है, अपने आ, कह सकते हैं ना कि आ, अपने आप को एक हाई वाइब्रेशन देना चाहते हो तो यस इसको यूज़ करो, ठीक है। ये पहनने से आपको काफ़ी अच्छा फील होगा, काफ़ी बेहतरीन सी फीलिंग्स आपको आएंगी, ठीक है। ये जो है ब्रेसलेट स्पेशली जो स्पिरिचुअल हीलर होते हैं या फिर स्पिरिचुअलिटी की तरफ जो लोग बढ़ना चाहते हैं वो लोग ये ब्रेसलेट यूज़ करते हैं।
ठीक है, ये जो ब्रेसलेट है काफ़ी ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा एक कहते हैं ना कि आ, लोग पहनते हैं। क्यों? क्योंकि इससे माइंड भी शांत होता है, ठीक है। और साथ ही साथ आपके जो बिजनेस है उसमें भी काफ़ी ग्रोथ करवाता है, आपकी बॉडीज़ में जितने भी प्रॉब्लम्स हैं उसको दूर करता है। और ये देखिए, ये जो ब्रेसलेट है ना, स्पेशली जो आप मैसेजेस यूनिवर्स को भेजना चाहते हैं या जो मैनिफेस्टेशन करना चाहते हैं उसको कबूल करना चाहते हैं, तो आप ये ब्रेसलेट को बाई कर सकते हैं, ठीक है। इस ब्रेसलेट को पहनिए, काफ़ी अच्छा जो है ये ब्रेसलेट है। जो लोग जो लोग अपनी हीलिंग कर रहे हैं या मैनिफेस्टेशन के लिए, जो मैं बताती हूँ कि आपको मैनिफेस्टेशन करनी चाहिए, तो स्पेशली मैं ये ब्रेसलेट देती हूँ, ठीक है। तो जो मैनिफेस्टेशन करते हैं जिनको रिजल्ट नहीं मिलता है, मैं उनको ये ब्रेसलेट रिकमेंड करती हूँ, ठीक है, और वो लोग लेते भी हैं। तो यस, चलिए फिर रीडिंग को रीडिंग को नहीं, इस वीडियो को ख़त्म करते हैं। और अगर आपको कोई भी ब्रेसलेट लेना हो तो आप लोग मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। मिलते हैं फिर किसी नई रीडिंग में, तब तक के लिए बाय बाय।